नमस्कार साथियों, आपका हार्दिक स्वागत करता हूं, आपका जोरों शोरों से स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। साथियों, आप जानते हैं हम आपको छोटी से छोटी जानकारी RCM के बारे में उपलब्ध करवाते हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कोई भी फील्ड में हम काम करते हैं, किसी भी प्रोफेशन में हम काम करते हैं, तो उसकी छोटी से छोटी जानकारी भी हमें नॉलेज में होनी चाहिए ताकि उसमें अच्छे से काम कर पाए, लोगों को अच्छे से बता सके। ऐसा ही RCM में है, यदि आपको अच्छे से काम करना है तो इसकी छोटी से छोटी जानकारी लेना काफ़ी आवश्यक है। धीरे धीरे हमें हर चीज़ इसमें सीखनी चाहिए। तो आज हम इसी टॉपिक पे बात करने वाले हैं, एक छोटी सी जानकारी जानने वाले हैं कि ये जो Mrp, DP और PV होता है ये क्या होते हैं या इनमें अंतर क्या होता है। हो सकता है आप सबको इसके बारे में नॉलेज हो, लेकिन कई नए लोग होते हैं जिनको इनका नॉलेज नहीं होता है, थोड़ा कंफ्यूज रहते हैं। तो मैं इसलिए छोटे सा वीडियो लेकर आया हूं ताकि आपको इसकी जानकारी दे सकूं। सबसे पहले है Mrp। Mrp यानी मैक्सिमम रिटेल प्राइस, यानी कोई भी प्रोडक्ट होता है उस पर एक रेट लिखी होती है, आप सभी जानते हैं। आप हर प्रोडक्ट पर देखिएगा जो पैकेजिंग वाला प्रोडक्ट होता है उस पर एक रेट लिखा होता है, उसे कहते हैं Mrp. यानी कोई भी दुकानदार, भले ही वो RCM का प्रोडक्ट हो या कोई भी हो, मैं जनरल बात कर रहा हूँ, तो वह दुकानदार उस प्राइस से ज़्यादा कीमत में कोई आइटम बेच ही नहीं सकता। यानी जिस प्रोडक्ट पे Mrp लिखी है उससे ज़्यादा रेट पे वो सामान दे ही नहीं सकता। उसे कम ज़रूर दे देगा लेकिन ज़्यादा नहीं देगा, उसे कहते हैं Mrp. हर प्रोडक्ट पे लिखी होती है, RCM में भी हर एक प्रोडक्ट पर Mrp लिखी है। लेकिन जैसा कि आप सभी जानते हैं, RCM हमें 10 से 20% छूट देता है यदि आप उसमें एसोसिएट है। यदि आप एसोसिएट बायर हैं तो आपको 10 से 20% Mrp पर छूट मिलती है। तो आपको जो भी रेट में सामान मिल रहा है उसे कहते हैं DP, यानी डिस्ट्रीब्यूटर प्राइस। मान लीजिए किसी प्रोडक्ट पर लिखा है Mrp hundred rupees, प्रोडक्ट पर लिखा है, आपको 10% छूट मिल रही है, यानी दस रुपये की छूट मिल रही है, तो कितने में मिली आपको? नब्बे रुपये की। तो वह नब्बे रुपये जो होगा वो होगा DP यानी डिस्ट्रीब्यूटर प्राइस। इसकी डिटेल्स आप RCM का ऐप है उसमें देख सकते हैं। RCM के ऐप में आपको पूरी डिटेल मिल जाएगी Mrp और DP की। इसके बाद में है PV यानी purchase volume. ये purchase volume क्या होता है आप देखिए, जैसा कि कोई गेम हम खेलते हैं तो उसमें स्कोर होता है, उसी प्रकार ये भी एक तरह का स्कोर मान लीजिए इसको, ये स्कोर है। यानी जो DP होती है ये उसका 50% या उससे थोड़ा सा ज़्यादा होता है, 75% तक ये लगभग रहता है। ये समय समय पर बदलता रहता है। कंपनी का जो भी सारा कमीशन का कैलकुलेशन होता है, जो परफॉर्मेंस बोनस का स्लैब होता है, ये सब कुछ इस पर ही निर्भर करता है PV पर। कंपनी कभी ये नहीं देखती कि आपका Mrp कितना है या आपने कितनी पी, डीपी का परचेस किया है, वो ये देखती है कि आपने कितने PV का परचेस किया है, आपने कितना PV बनाया है, आपकी टीम में कितना PV बना है। उस हिसाब से टारगेट बेस्ड कमीशन आपको मिलता है। पूरा कमीशन का कैलकुलेशन PV पर ही होता है। ये PV की सारी जानकारी आप देखिए RCM के ऐप में हर एक प्रोडक्ट का PV लिखा है। कभी कभार ये बदलता भी रहता है, कम होता है, ज़्यादा होता है, ये सब चलता रहता है। तो आपको मेरे हिसाब से क्लियर हो गया होगा डीपी, Mrp और PV में क्या क्या अंतर है। RCM का कोई इनवॉइस आप देखिए, उस पर भी डीपी और PV लिखा होता है, कितने डीपी का प्रोडक्ट है और कितने PV का प्रोडक्ट है। तो शायद आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो इसलिए वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसी छोटी छोटी जानकारियाँ लेते रहिए और अपनी टीम में फैलाते रहिए ताकि लोगों को हर तरीके की नॉलेज मिल सके। और प्रोडक्ट की बात करें तो हर एक प्रोडक्ट के लगभग हर एक प्रोडक्ट का वीडियो, उसके डीपली नॉलेज का वीडियो हमारे चैनल पर उपलब्ध है। अच्छे से हमारे चैनल को एक्सप्लोर कीजिए, उसे सब्सक्राइब करके रखिए, नया वीडियो आते ही आपको मिल जाएगा। तो will see you in the next video. Till the time, be happy and be healthy. Thank you.